आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी और इजी तरीके से बनने वाली चावल के आटे से बनी हुई कुरकुरी रेसिपी। तो चलिए बनाते हैं। सबसे पहले हमें एक कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालेंगे। उसके बाद एक चम्मच इसमें डालेंगे साबुत जीरा। थोड़ा इसे पकने देंगे। अब इसमें डालना है बारीक कटा हुआ अदरक और लहसुन। अब थोड़ा हम इनको फ्राई कर लेंगे। अदरक और लहसुन को हल्का सा हम पका लेंगे। उसके बाद इसमें डालना है बारीक कटा हुआ प्याज। आप इनके साथ में और सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं, जैसे गाजर, शिमला मिर्च, लेकिन वो बारीक कटी हुई होनी चाहिए। तो अब इसे हम थोड़ी देर चलाते हुए प्याज और अदरक लहसुन को पकने देंगे, फ्राई होने देंगे अच्छे से। अब इसमें डालना है एक कप पानी, एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे और एक चम्मच डालना है इसमें काली मिर्च पाउडर। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। तो मिलाना है थोड़ी देर, सारी चीज़ों को पकने देंगे। अब डालेंगे एक कप चावल का आटा। अब इसे हम चलाते हुए इस तरीके से मिलाते रहेंगे, नहीं तो इसमें लम्ब्स पड़ जाते हैं। और इसे हम ऐसे इस तरीके से चलाते हुए थोड़ी देर धीमी आंच पे पका लेंगे। चलाते रहना है, बिल्कुल छोड़ना नहीं है। तो ये सारा मिक्स हो चुका है। अब इसे हम निकाल देंगे। तो मैंने निकालने के लिए एक परात ली है। सारा मिक्सचर इसमें डाल देंगे और थोड़ा ठंडा होने देंगे। उसके बाद इसमें डालना है बॉईल किए हुए आलू। तो आलू को कद्दूकस करके इसमें डालना है। आप आलू को मैश करके भी इसमें डाल सकते हैं, हाथों से अच्छे से मैश करके। इस रेसिपी को हम बहुत कम सामान में बनाते हैं और टेस्टी बहुत होती है ये। तो मैंने आलू को कद्दूकस कर लिया है। अब इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब सारी चीज़ों को हाथों से अच्छे से मिला देंगे। एक डो फॉर्म में लाना है। जब ये हल्का हल्का गर्म रहे तभी आप इसको मिक्स करिए, नहीं तो ये बाद में हार्ड हो जाता है, तो बराबर मिक्स नहीं हो पाता है। तो इस तरीके से तो थोड़ा सा चिपचिपा हो रहा है, तो मैं इसमें थोड़ा ऑयल डालूंगी और दोबारा से इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इतनी अच्छी और टेस्टी रेसिपी है, आप हैरान हो जाएंगे। इतने कम सामान में भी हम इतनी अच्छी रेसिपी बना सकते हैं। अब थोड़ा सा पोर्शन हाथों में लेके इस तरीके से गोला करेंगे और उसके बाद हम एक कांटा ले लेंगे। इसके ऊपर इस तरीके से बीच में प्रेस करेंगे और इस तरफ से हम उसे मोड़ देंगे, तो एक डिज़ाइन बन जाता है ये। आप चाहें तो छोटी-छोटी बॉल भी बना सकते हैं, ऐसा डिज़ाइन बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने इस तरीके से ये डिज़ाइन बना लिया है। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो इसी तरीके से मैं सारे नाश्ते तैयार करूँगी। तो दूसरा भी मैं बना के दिखाती हूँ। ये देखिए ये बन गया है।
तो ये तैयार कर लिए हैं मैंने सारे ब्रेकफास्ट। अब इनको फ्राई करेंगे। तो चलिए, तो फ्राई करने के लिए मैंने तेल को गर्म करके रखा हुआ है। तो अब एक एक करके सारे स्नैक्स को इसमें डाल देंगे और फ्राई होने देंगे लगभग सात आठ मिनट के लिए। जब इनमें हल्का सा कलर ना आने लगे, ऊपर से ब्राउन कलर, तब तक हम इनको चलाते हुए पकने देंगे। उलट पलटते हुए इनको पका लेंगे। बहुत ही टेस्टी और क्रंची रेसिपी है ये, कुरकुरे बनते हैं ये, बहुत ही टेस्टी लगते हैं चाय या कॉफ़ी के साथ ये। तो ये देखिए इनका कलर चेंज हो गया है, ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इनको हम निकाल देंगे। सारे नाश्ते को इसी तरीके से फ्राई करना है। तो ये अच्छे से पक चुके हैं। ये देखिए इनका कलर भी बहुत ही अच्छा लग रहा है, टेस्टी लग रहे हैं। तो इसी तरीके से आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।